दोस्तों फाइनली I P L दो हज़ार इक्कीस के मेगा ऑक्शन के लिए सभी टीमें अपनी अपनी तैयारी स्टार्ट कर चुकी है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आरसीबी की टीम के बारे में, जहां पर इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का प्लेइंग इलेवन I P L दो हज़ार इक्कीस में किस प्रकार का दिख सकता है, यानी कि आरसीबी के प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन के ऊपर नजर डालेंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आरसीबी के फैंस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। और अगर आप भी आरसीबी के फैन हैं तो वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और वीडियो के नीचे से रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही में उस बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप बिग बैश लीग के सभी मैचों का सौ परसेंट एक्यूरेसी के साथ प्रेडिक्शन जानना चाहते हैं तो टोनी भाई के साथ कांटेक्ट जरूर करें, उनका सभी डिटेल्स वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आरसीबी के प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन के बारे में, यानी कि साल दो हज़ार इक्कीस के लिए आरसीबी का सबसे बेस्ट प्लेइंग इलेवन क्या हो सकता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ओपनर्स के बारे में। तो आरसीबी के लिए देवदत्त पडिक्कल ओपनिंग करेंगे, ये बात हंड्रेड परसेंट तय है, क्योंकि आईपीएल दो हज़ार बीस में देवदत्त पडिक्कल ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया था, तो इस वजह से देवदत्त पडिक्कल का प्लेइंग इलेवन में स्थान पक्का है। उसके बाद बात कर लेते हैं दूसरे नंबर के बारे में। तो यहां पर पहले आरोन फिंच खेला करते थे, लेकिन आईपीएल दो हज़ार इक्कीस में आरोन फिंच को आरसीबी की टीम अपने स्क्वाड से बाहर कर देगी, क्योंकि आरोन फिंच का बल्ला आईपीएल दो हज़ार बीस में काफी खामोश था और वह पूरी तरीके से फ्लॉप साबित हुए थे। तो इस वजह से आरोन फिंच आरसीबी के स्क्वाड से बाहर हो जाएंगे। तो देवदत्त पडिक्कल का साथ दे सकते हैं क्विंटन डिकॉक या फिर मैथ्यू वेड, क्योंकि क्विंटन डिकॉक को मुंबई इंडियंस की टीम रिलीज करेगी, तो इस वजह से क्विंटन डिकॉक को आरसीबी की टीम अपने स्क्वाड में किसी भी हालात में शामिल करना चाहेगी। और अगर क्विंटन डिकॉक आरसीबी के पास नहीं आते हैं तो उनके स्थान पर मैथ्यू वेड को आरसीबी की टीम ऑक्शन के जरिए अपने स्क्वाड में शामिल कर लेगी। तो इस वजह से देवदत्त पडिक्कल और मैथ्यू वेड का ओपनिंग पेयर आरसीबी के लिए सबसे बेस्ट ओपनिंग पेयर होगा, क्योंकि मैथ्यू वेड काफी विस्फोटक बल्लेबाजी पावर प्ले में करते हैं।
उसके बाद तीसरे नंबर के बारे में बात करें तो यहाँ पर विराट कोहली का स्थान पक्का है, क्योंकि विराट कोहली भारतीय टीम के कप्तान हैं और साथ ही साथ आरसीबी के भी कैप्टन हैं। तो इस वजह से आरसीबी की टीम किसी भी हालात में विराट कोहली को अपने स्क्वाड में रिटेन करेगी। तो विराट कोहली का तीसरे नंबर पर स्थान फिक्स है। उसके बाद चौथे पोजीशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर आने वाले हैं आरसीबी के सबसे विस्फोटक बल्लेबाज यानी कि एबी डिविलियर्स। और डिविलियर्स भी आरसीबी के प्लेइंग इलेवन में हंड्रेड परसेंट खेलेंगे, क्योंकि आरसीबी की टीम विराट कोहली और एबी डिविलियर्स को अपने स्क्वाड में ऑक्शन से पहले रिटेन कर लेगी। तो इस वजह से चौथे नंबर पर एबी डिविलियर्स खेलते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं पांचवें पोजीशन के बारे में। तो यहां पर आरसीबी को हमेशा से दिक्कतों का सामना करना पड़ा है, जहां पर आईपीएल दो हज़ार बीस में पांचवें नंबर पर कभी शिवम दुबे आते थे और कभी मोइन अली बल्लेबाजी करते थे, लेकिन आईपीएल दो हज़ार इक्कीस में शिवम दुबे और मोइन अली दोनों को अपने स्क्वाड से आरसीबी की टीम बाहर कर सकती है और इनके स्थान पर साकिब अल हसन खेल सकते हैं, क्योंकि मेगा ऑक्शन के जरिए आरसीबी की टीम साकिब अल हसन को अपने स्क्वाड में एक बार फिर से इंक्लूड कर सकती है। तो इस वजह से पांचवें नंबर पर साकिब अल हसन बेंगलोर के प्लेइंग इलेवन में सबसे सटीक बैठने वाले हैं, क्योंकि इनके पास काफी विस्फोटक बल्लेबाजी है और साथ ही साथ चार ओवर गेंदबाजी भी कर सकते हैं। तो इस वजह से साकिब अल हसन को बेंगलोर की टीम अपने स्क्वाड में किसी भी हालात में खरीदना चाहेगी और अगर साकिब अल हसन इस टीम में नहीं आ पाते हैं तो उनके स्थान पर बेन कटिंग को मेगा ऑक्शन में आरसीबी की टीम टारगेट करने वाली है। उसके बाद छठवें पोजीशन के बारे में बात करें तो यहां पर बेंगलोर की टीम अपने स्क्वाड में ईशान किशन को इंक्लूड कर सकती है, क्योंकि मुंबई की टीम को किसी भी हालात में ईशान किशन को अपने स्क्वाड से रिलीज करना पड़ेगा और आरसीबी की टीम ईशान किशन को टारगेट कर सकती है, क्योंकि यह काफी बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज है। तो इस वजह से ईशान किशन बेंगलोर के स्क्वाड में आ सकते हैं और छठवें नंबर पर ईशान किशन खेल सकते हैं और साथ ही साथ ईशान किशन बेंगलोर की टीम के लिए ओपनिंग भी करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद सातवें पोजीशन के बारे में बात करें तो यहां पर आने वाले हैं वाशिंगटन सुंदर, क्योंकि वाशिंगटन सुंदर को बेंगलोर की टीम अपने स्क्वाड में वापस से रिटेन कर लेगी या फिर आरटीएम कार्ड के जरिए अपने स्क्वाड में इंक्लूड कर लेगी। तो इस वजह से सातवें पोजीशन पर वाशिंगटन सुंदर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद आठवें नंबर के बारे में बात करें तो यहां पर काफी बड़े गेंदबाज को बेंगलोर की टीम अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है और इस बॉलर का नाम है मिचेल स्टार्क।
जहां पर मेगा ऑक्शन में सभी टीमें मिचेल स्टार्क के ऊपर बिड लगाने वाली है और हंड्रेड परसेंट बेंगलोर की टीम भी मिचेल स्टार्क को अपने स्क्वाड में इंक्लूड करना चाहेगी। और अगर मिचेल स्टार्क बेंगलोर के स्क्वाड में आ जाते हैं तो यह प्लेइंग इलेवन का कंसिस्टेंटली हिस्सा होंगे, क्योंकि यह काफ़ी खतरनाक गेंदबाजी करते हैं। तो इस वजह से आठवें पोजीशन पर मिचेल स्टार्क को आरसीबी की टीम खिला सकती है। और अगर मिचेल स्टार्क इस स्क्वाड में नहीं आ पाते हैं तो मुस्ताफिजुर रहमान को बेंगलुरु की टीम अपने स्क्वाड में टारगेट करने वाली है। उसके बाद नौवें पोजीशन के बारे में बात करें तो यहां पर आ सकते हैं फास्ट बॉलर नवदीप सैनी, क्योंकि नवदीप सैनी को आरसीबी की टीम अपने स्क्वाड में रिटेन या फिर आरटीएम कार्ड के जरिए फिर से अपने स्क्वाड में इंक्लूड कर सकती है। तो इस वजह से नवदीप सैनी नौवें नंबर पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद दसवें पोजीशन के बारे में बात करें तो यहां पर उमेश यादव या फिर मोहम्मद सिराज में से किसी एक प्लेयर को प्लेइंग इलेवन में मौका मिल सकता है और इन दोनों प्लेयर्स को आरसीबी की टीम ऑक्शन के थ्रू एक बार फिर से अपने स्क्वाड में इंक्लूड कर सकती है। हालांकि यहां पर कोई अदर इंडियन फास्ट बॉलर नजर आ सकता है। उसके बाद ग्यारहवें पोजीशन के बारे में बात करें तो यहां पर आने वाले हैं आरसीबी के लेग स्पिनर यानी कि यजुवेंद्र चहल। और इस तरीके से आरसीबी की टीम कुछ इसी प्रकार की प्लेइंग इलेवन के साथ आईपीएल दो हज़ार इक्कीस में उतर सकती है। तो फ्रेंड्स, यही था रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन जो कि आईपीएल दो हज़ार इक्कीस के लिए रहने वाला है। तो आपके अकॉर्डिंग बेंगलोर का प्लेइंग इलेवन किस प्रकार का होना चाहिए, आप अपनी राय वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और आरसीबी के रिटेन प्लेयर्स की लिस्ट के बारे में बात करें तो बेंगलोर की टीम अपने स्क्वाड में विराट कोहली को रिटेन करेगी। उसके बाद एबी डिविलियर्स और साथ ही साथ यजुवेंद्र चहल को अपने स्क्वाड में एक बार फिर से रिटेन करने वाली है। वहीं आरटीएम कार्ड प्लेयर्स की लिस्ट के बारे में बात करें तो बेंगलुरु की टीम अपने स्क्वाड में से क्रिस मॉरिस और साथ ही साथ वाशिंगटन सुंदर के ऊपर आरटीएम कार्ड लगाने वाली है। तो ये था आरसीबी के रिटेन प्लेयर्स का पूरा लिस्ट। और वीडियो एंड करें उससे पहले बेंगलोर के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन के बारे में बताया जाए तो इस टीम के लिए ओपनिंग कर सकते हैं देवदत्त पाडिक्कल और मैथ्यू वेड, तीसरे नंबर पर कप्तान विराट कोहली, चौथे नंबर पर wicket keeper batsman A B de Villiers, पांचवें नंबर पर ऑलराउंडर साकिब अल हसन, छठवें नंबर पर ईशान किशन, सातवें नंबर पर वाशिंगटन सुंदर, आठवें नंबर पर मिचेल स्टार्क, नौवें नंबर पर नवदीप सैनी, दसवें नंबर पर उमेश यादव, वहीं ग्यारहवें नंबर पर यजुवेंद्र चहल खेल सकते हैं। तो यही था आरसीबी का प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन। उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो दिल से एक लाइक जरूर करें और वीडियो के नीचे से रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही में बिग बैश लीग के प्रेडिक्शन के लिए टॉनी भाई के साथ कांटेक्ट जरूर करें। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।